आज मेरे पास Word का best streaming camera है, सिर्फ streaming camera ही नहीं है, उसके साथ साथ ही content creator का best friend होने वाला है, मेरे पास यह वाला जो camera है पिछले डेड़ महीने से है और मैं इसको use कर रहा हूँ और मैं आपको guarantee दे सकता हूँ कि इससे बड़िया device आपने आज तक नहीं देखा होगा, सबसे पहले तो यह streaming device है, आप ऐसे तीन cameras को connect करकर एक बड़िया सेटप बना सकते हैं और यहां पे आपको individual recording भी मिल जाती है और एक बहुत ही बड़िया PTZ camera है, PTZ का मतलब नहीं पता तो pan, tilt and zoom, अब यहां पे सारे features की one by one बात करते हैं, लाइफ streaming के लिए तो यह camera बड़िया ही, और अ तो यहां पे बहुत सारे method मिल जाते हैं, इस camera को connect करने के लिए चाहए वाइड की बात करूँ या wireless और यहां पे एक memory card slot भी है, तो आपको जो भी recording करने है वो in-house camera में ही आप कर सकते हो, आपको किसी भी extra चीज की जरूरत नहीं है, और इसको आप ऐसा vlog camera भी यूज कर सकते ह और 360 degrees में यह जो camera है, वो घूम सकता है, जैसे अभी आप देख रहे हो, तो मज़े से आप कहीं भी जाओ, आपका जो camera है आपको track करता रहेगा, जैसे मैं कर रहा हूं, तो AI के features यहां पे भर भर के हैं, और इसके अलावा यहां पे बहुत सारे gestures आपको मिल रहे हैं, तो जै अगर आप record करना चाहते हो video, तो आपको बस जो okay का sign रहता है, वो करना है, करूंगा नहीं, अगर मैंने किया तो बंद हो जाएगा, तो universal जो okay का sign आपको पता ही है, वो करो, और वहां से recording on हो जाएगी, और अगर आप zoom करना चाहते हो, तो आपको बस कुछ इस तरीके से करन और अब एक बार मैं आगे हो studio के अंदर, ताकि आपको studio के अंदर कैसी footage मिलते हैं, वो भी मैं दिखा पाहूं, इस camera के अंदर हमें मिल जाता है 1 over 1.8 inch का CMOS sensor, और यहाँ पे काफी बड़ा pixel size हमें मिलता है 2 microns का, और aperture मिल जाता है F1.8 का, तो काफी जादा light भी आती है, और live stream कर सकते हैं, अपने favorite platform के ऊपर चाहे हो Facebook हो, चाहे हो YouTube हो, Twitch हो, या Vimeo हो, कोई भी ऐसा platform हो, आप उसके ऊपर live stream कर सकते हो, बड़े ही मज़े से, और अगर आप लोग चाहते हो कि और भी जादा तेज हो, तो यहाँ पे आप इस तरीके की एक Ethernet cable extra purchase कर सकते हो, अपने camera के और direct Ethernet cable इस पे लगा के एक बहुत ही तगडी आप live stream कर सकते हो, जहाँ पे बड़िया quality मिलेगी और तेज internet रहेगा, तो और भी बड़िया तरीके से live stream आप कर पाऊगे, और अब एक बार आपको camera भी up close दिखाओ देता हो, अब लोग की बात करें, तो लोग आपके सामने ह बहुत ही प्यारा design यहाँ पे हमें इस camera का मिल रहा, और सबसे पहली चीज़ आप notice करोगे जब आप इसको पकड़ोगे पहली बार इस camera को, कि यह कोई भी lightweight camera नहीं है, बहुत ही अच्छी build quality यहाँ पे आपको मिल रही है, हर चीज में अगर आप देखोगे, तो quality अपने chargeable battery भी मिल रही है, आप इसको as it is भी use कर सकते हो, यह जो button मिल रहा है, इसको अगर आप दबा कर रखते हो, तो आपका जो camera है, वो on हो जाता है, आपको यहाँ पे भी LED light दिख रही है, और इसी light से आपको पता चलता है, कि आपकी tracking on हो गया, recording चल रही है, या फिन नहीं, त आप इसको full charge करके लेगे जा सकते हो, और RAM से अपना live stream जो है, वो complete कर सकते हो, और bottom की भी बात करोगे, तो आपको bottom में भी एक rubber की ring मिल रही है, ताकि जब आप desk के उपर रखो, तो एकदम desk के उपर रहे हिले ना, वेट बगएर के अलावा अगर बात करो, two axis वाले यहाँ हमें gimbal मिल रहे है, उसकी performance आप लोग अबी देख चुकिया और आगे इस video में और भी मैं आपको features दिखाने वाला हूँ, camera की बात करों, तो यहाँ पे 8-piece वाला prime lens हमें देखने को मिल रहा है, और यहाँ पे aperture हमें मिल रहा है, F1.8 का, और जो sensor है, वो है 1 over 1.8 inch CMOS sensor, और यहा आपको बढ़िया मिलती है, इस camera के अंदर, अब camera की बात तो कर लिए, जो 4 lights है, हर light 25% battery आपको बताएगी, तो 4 जब on है, तो मतलब full charge है, अभी है 75% पे, उसके अलावा दो यहाँ पे आपको holes दिख रहे होंगे, यह हैं आपके microphone और एक audio का sample आप सुनो, तो कुछ ऐसी audio आ आपको मिल जाएगी, off spot के tail air से, अब आप लोग खुच चेक कर सकते होंगी, कैसी audio quality यहाँ पे आ रही है, भी मैं अपने studio के अंदर हूँ, बाहर वाली audio था मैंने record नहीं किया, बट studio के अंदर वाला, आप खुच चेक कर सकते हो, और usually जब आप live stream करोगे, तो आप studio के audio मिले, जैसे मैं आप भी यूज कर रहा हूँ, अपने DJI का माइक, अगर आप हम लोग आ जाएं, इस साइट पर यहाँ पर जाएगा, आपका micro SD card, और उसके नीचे है micro HDMI port, जहाँ पर आप किसी भी monitor वगेरा को connect कर सकते हो, और अगर back में आ जाए, तो यह है आपका on-off button, record button और उसके नीचे है USB-C port, आपके camera को charge करने के लिए, और different connections के लिए, bottom की बात करूँ, तो bottom में आपको thread मिल रहा है, आपके tripod के लिए, उसके अलावा हमें मिल रहा है extension pin, जिसके साथ आप accessories को attach कर पाओ, जैसे कि 360 वाला rotation charging base, जो कि इसकी battery life को 2 घंटे से बढ़ा कर देगा, 7 hours तो अगर आप field बे हो, तो आप rotation based जो है, वो भी extra purchase कर सकते हो, और 7 घंटे तक live stream कर सकते हो, बिना किसी रुकावट के, तो अब आपको camera तो मैंने दिखा दिया, तो कुछ है इस तरीके का हमें camera मिलता, जहाँ पर build quality बहुत ही तगड़ी इसकी मिल रहा है, अब कुछ और features के अगर मैं बात करूँ, और अब सारी चीजों के बाद, बात कर लेते हैं app की, तो कुछ इस तरीके का layout यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, अब यहाँ पर क्या-क्या मिलता है app के अंदर, सारी चीजों तो नहीं, बट में-में चीज़े आपको मैं बताता हूँ, सब तो भी मैं select करूँगा, वो चीज आपको live stream के अंदर दिखेगी, और अभी on air पर ही मैं दुबारा से tap कर लेता हूँ, तो यह director grade वाला जो feature है, बहुत ही unique है, सारी live streamers के लिए, उसके बार इसके नीचे वाला जो button है, यह settings वाला button है, जहां से आप manual settings कर सकते हो, अपने camera की, और यहां पर जैसे आप देख रहे हो, कि चाहिए मैं ISO को कम जादा करना हो, shutter speed हो, exposure हो, सारी चीज़े मैं यहीं से set कर सकते हो, अगर आपको manual control जादा पसंद है, तो बड़िया है, और एक चीज जो मुझे बड़िया लगते है से app में, अगर आप bottom में देख रहे होगे, तो इसकी तरफ लेके जा सकते हो, और मैं fast पर रख रहे हो, rabbit की तरफ, यह इसकी speed है, कितनी speed से camera जो अब गूमेगा, तो यह मुझे बड़िया लगा इसमे, gimbal को अभी हटा देते हैं, उसके लावा यहां पर gesture controls है, बहुत सारी settings आपको हर चीज के लिए यहां पर मिल रही है, औ यहां पर जैसे यह box है मेरे पास, मैं इसको track करना चाता हूँ, तो app के अंदर मुझे यहां पर tap करना है, और अब मुझे जो box इसको select करना है, कुछ इस तरीके से, और अब इसने box को select कर लिए, अब मैं जैसे जैसे box को घुमाऊँगा, मेरा जो camera है, वो follow करेगा box को, तो ज जाती है, प्रिसेट्स जो है, वो रख सकते हो, और कुछ इस तरीके से आप इस एप को use कर सकते हो, और यहीं से आप जो resolution है, वो change कर सकते हो, 4K, 1080, bitrate वगेरा, सब कुछ आपको app के अंदर ही मिल जाता है, और इस वीडियो को खतम करने से पहले, अगर मैं अपने thoughts की बात कर में तो एक बहुत ही बढ़िया camera है, live streaming के लिए, और content creator अगर आप हो, तो I don't think आपको इसको miss करना चाहिए, एक चीज जो मैं भी शुरू में ही बोल देता हूँ, जो मुझे लगता है कि काफी लोगों को इससे पीछे अटाएगी, वो रहेगा price, 500 डॉलर इसका price है, तो 500 ड जाएगा है मेरे back के अंदर, क्योंकि बहुत ही जादा functions यहाँ पे आपको मिल रहे है, और especially जब आप outdoors में आप live stream करना चाहते हो, एक camera आप कुछ एक second shot के लिए, क्योंकि आप साहर टाइम, phone, 2-3 cameras लेके नहीं गूम सकते हो, तो आपके पास अगर एक छोटा सा camera है, आप इ किस भी और देखना चाहते हो, तो comment करो, मुझे बता जितना जल्दी होगा वीडियो लेके आऊंगा मैं, और अगर ये वीडियो पसंद आई है, तो like, share and subscribe जरू कर देना, अब करता हूँ, वीडियो को खतम मिलूँगा, नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, टेक कियर, ब बाइ